औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, class A subject mathematics. I hope you are all well. आज हम लोग अपने चैप्टर नंबर सिक्स की एक्सरसाइज एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट टेन के जो रिमेनिंग क्वेश्चन रहेंगे उन्हें कंप्लीट करेंगे। तो चलते हैं अपनी एक्सरसाइज की तरफ। तो पेज नंबर है आपके पास वन फिफ्टीन और आज हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स से स्टार्ट करेंगे। Five years ago Ahsan's age was seven times of Shakeel's age. मतलब कि पाँच साल पहले एहसन की एज कितनी थी? शकील की सेवन, शकील की एज के seven times. But after three years Ahsan age will four times of Shakeel's age, calculate their ages. ठीक है, तो हमने यहाँ पे दो कंडीशन हमें दी हुई है, हमने इन दोनों की एजेस को फाइंड करना है। तो अपना क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले हम लोगों ने एजेस को लेट कर लिया। Suppose Ahsan age is x and Shakeel age is y. ठीक है, अकॉर्डिंग टू कंडीशन, पहली कंडीशन हमें दी थी एहसन एज किसके इक्वल थी? Seven times of Shakeel age. ठीक है, तो हमारे पास कंडीशन क्या हो गई, और ये कंडीशन फाइव ईयर्स अगो, पाँच साल पहले की बात, तो हमने दोनों की एजेस में से फाइव माइनस कर दिया। X minus five is equal to seven into y minus five. तो ये मेरे पास फर्स्ट कंडीशन, इसको मैंने सॉल्व किया तो मेरे पास कंडीशन आ गई x minus seven y is equal to minus thirty. तो ये मेरे पास फर्स्ट इक्वेशन आ गई। ठीक है, आफ्टर थ्री ईयर्स, तीन साल के बाद उनकी एजेस में कितना डिफरेंस आएगा, उनमें एजेस में हम लोग थ्री थ्री ऐड कर देंगे ताकि उसमें थ्री एज ईयर्स का, की, का एडिशन हो जाए। Ahsan age, Shakeel age, Y x plus three and y plus three. Now according to second condition, Ahsan's age is four times of Shakeel age. उसने यहाँ पे बोल दिया था हमें कि after three years Ahsan age will be four times of Shakeel's age. ठीक है, तो यहाँ पर भी हमारे पास कंडीशन आ गई। उसी कंडीशन को यूज़ करते हुए यहाँ पर भी हमने अपनी इक्वेशन को फाइंड कर लिया, वो मेरे पास क्या आ गई, x minus four y is equal to nineteen, और इसको मैंने इक्वेशन टू कह दिया। अब ये मेरे पास दो इक्वेशन आ गई, दोनों इक्वेशन को साइमल्टेनियसली सॉल्व करते हुए मैं एक्स की और वाई की वैल्यू को फाइंड कर लूँगा। तो यहाँ पे हम लोगों ने दोनों इक्वेशंस को सॉल्व कर लिया। ठीक है, दोनों इक्वेशंस को हमने सब्ट्रैक्ट किया और जिस इक्वेशन को हम सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं उसकी साइंस को हमने चेंज कर दिया। सॉल्व करने के बाद हमारे पास वैल्यू आ गई minus three y is equal to minus thirty nine. तो यहाँ से हमारे पास वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी, thirteen. Put value of y in equation one. अब इसमें से दोनों में से किसी एक इक्वेशन, मैंने इक्वेशन टू में पुट करके वैल्यू वाई की पुट करके एक्स की वैल्यू फाइंड कर ली, तो मेरे पास क्या वैल्यू आ गई एक्स की, सिक्सटी वन। मतलब कि एहसन की एज की सिक्सटी वन ईयर्स आ गई और शकील की एज कितनी आ गई, थर्टीन ईयर्स आ गई। तो इस तरह से हमने दोनों के एजेस को फाइंड कर लिया। मतलब सबसे पहले आपने मेन करना क्या है, दोनों जो स्टेटमेंट में कंडीशंस दी हैं उसको आपने प्रॉपरली ठीक से लिखना है। उसके बाद दो आपके पास दो इक्वेशंस आएंगे, दोनों इक्वेशंस को आप सॉल्व करोगे तो आपके पास ईजिली इसका आंसर आ जाएगा। इसी तरीके से इसके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Now question number seven, the denominator of a fraction is five more than the numerator. ठीक है, तो यहाँ पे इसने मैं फ्रैक्शन दिया हुआ है डिनोमिनेटर न्यूमरेटर, तो उनमें वेरिएशन कितनी आ रही है, the denominator of a fraction is five more than the numerator, numerator numerator से डिनोमिनेटर फाइव टाइम्स ग्रेटर है। ठीक है, if but if we subtract two from the numerator and the denominator But if we subtract two from the numerator and denominator of the fraction we get one by six मतलब हम न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों को टू से सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो आपके पास जो नई फ्रैक्शन आएगी वो क्या आएगी? वन बाई सिक्स आएगी। हमने फ्रैक्शन फाइंड करनी है। बिल्कुल वेरी सिंपल क्वेश्चन है तो इस क्वेश्चन के सोल्यूशन की तरफ चलते हैं। तो यहाँ सबसे पहले मैंने न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को लेट कर लिया एक्स और वाई, ठीक है। फ्रैक्शन मैंने फाइंड करनी है, वो मेरे पास क्या आ जाएगी? एक्स ओवर वाई, जो मैंने फाइंड करना है। एक्स मेरे पास न्यूमरेटर है, वाई मेरे पास डिनोमिनेटर है। अकॉर्डिंग टू कंडीशन ने क्या कहा था कि डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर में वेरिएशन कितना है, फ्रैक्शन और is denominator of a fraction is five more than numerator, ठीक है। तो डिनोमिनेटर की जो वैल्यू है वो उसमें मेरे पर क्या कर दूंगा, ऐड कर दूंगा, फाइव ज़्यादा है उससे, तो मेरे पास कंडीशन क्या आ गई, y is equal to x plus five. इसी तरीके से इसी तरीके से सेकंड कंडीशन ने क्या कहा, if we but if we subtract two from the numerator and denominator of the fraction, तो अगर सेकंड में हम फ्रैक्शन में से क्या करें, दोनों न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में से टू का सब्ट्रैक्ट कर दें तो आपके पास जो नई फ्रैक्शन आएगी वो क्या आएगी, वन बाई सिक्स आएगी। अब आपके पास ये पहली इक्वेशन, ये दूसरी इक्वेशन, इसी दोनों इक्वेशन को आप साइमल्टेनियसली सॉल्व करके तो आप एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करोगे। सबसे पहले मैंने इक्वेशन वन में से एक्स की वैल्यू को निकाल लिया, इक्वेशन टू को सॉल्व करके मैंने उसमें से वैल्यू अपनी इक्वेशन बना ली six x is equal to y plus ten. अब इस इक्वेशन को और इस इक्वेशन को, इन दोनों इक्वेशन को मैं आपस में क्या करूँगा, सॉल्व करूँगा, तो मेरे पास आंसर आ जाएगा एक वेरिएबल का, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे पास six x is equal to seven y, इन दोनों को मैं इक्वेशन थ्री और इक्वेशन फोर को मैं जब सब्ट्रैक्ट करूँगा तो मेरे पास आंसर आ जाएगा five x equal to fifteen. यहाँ से मेरे पास एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, three. Put in equation three, अब इसी वैल्यू को आप थ्री इक्वेशन में पुट करेंगे तो आपके पास वहाँ से वाई की वैल्यू आ जाएगी, तो आपके पास फ्रैक्शन आ जाएगी, फ्रैक्शन क्या है आपके पास थ्री बाई एट। मतलब कि सेम वही है कि आपने बस स्टेटमेंट को समझ के अपनी कंडीशंस को इक्वेशंस बनानी है, उसके बाद आपने साइमल्टेनियस इक्वेशन से किसी भी मेथड से आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो कोई ऐसा मुश्किल चीज़ नहीं है। तो उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर एट, वो भी सेम बिल्कुल सिंपल है, एट और नाइन बिल्कुल सेम मेथड के हैं और जो टेन और इलेवन है वो सेम इसी फ्रैक्शन से रिलेटेड है। तो मैं उनको आपको थोड़ा सा गो थ्रू दे देता हूँ। क्वेश्चन नंबर एट की तरफ देखते हैं, ठीक है। Fida bought three K G melons and four K G mangoes for rupees four sixty, ठीक है। तो यहाँ पे हम लेट कर लेंगे, सबसे पहले let price of mango and price of melons, ठीक है। एक को हम एक्स के लेते हैं और एक को हम वाई कह लेते हैं, ठीक है। तो उसने पहले एक मेलन्स का कहा हुआ है, फिर के, फिर मैंगो, पहले मेलन्स के बारे में बताया, फिर फिर मैंगोज़ के बारे में। तो कोई ऐसा इशू नहीं है, हम लोगों ने मैंगो को एक्स सेलेक्ट कर लिया और मेलन्स को वाई सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। तो जब कंडीशन मेरे पास क्या आएगी, ये उसकी प्राइस है, तो थ्री के जी मेलन्स लिया था, तो यह मेरे पास आ जाएगा थ्री वाई प्लस, और मैंगो कितना लिया था उसने, फोर के जी, तो मैंगोज ने लिया फोर के जी, तो यहाँ पे आ जाएगा फोर एक्स, ठीक है। एक्स जो है मेरे पास वो प्राइस है और ये के जी के हिसाब से, ठीक है। तो टोटल प्राइस कितनी होगी मेरे पास, फोर सेवेंटी। तो ये मेरे पास फर्स्ट इक्वेशन आ गई, ठीक है। Anam bought five K G melons and six K G mangoes for rupees seven thirty. तो उसमें आपके पास क्या कंडीशन आ जाएगी, अनम ने जब मैंगोज़ की फाइंड की तो मैंगोज़ को मैंने क्या लिया हुआ है, एक्स लिया हुआ है, ठीक है। तो इसकी भी कंडीशन मेरे पास आ जाएगी सिक्स एक्स प्लस और मेलन्स की five Y is equal to seven thirty. तो ये मेरे पास सेकंड कंडीशन आ गई, ठीक है। तो इस कंडीशन को सॉल्व, दो इक्वेशन आपके पास आ गई, इन दोनों को साइमल्टेनियसली सॉल्व करेंगे तो हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा। इसी तरीके से जो इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आप देखें, question number nine, the cost of two footballs and ten basketballs is this, ठीक है। तो हम राइट कर लेंगे फुटबॉल की प्राइस और बास्केटबॉल की प्राइस, ठीक है, और टोटल कितने यहाँ पे होगा, तो यहाँ मेरे पास आ जाएगा two x plus ten y is equal to two three zero zero. इसी तरीके से तो सेकंड कॉस्ट में seven x plus five y is equal to two six five zero. तो यहाँ से आपके दोनों इक्वेशन को इजीली सॉल्व कर लोगे। क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ देखें, if numerator and denominator of fraction are increase by one, ठीक है। तो यहाँ पे जो कंडीशन आएगी वो मेरे पास क्या आएगी, इस तरह एक्स है मेरे पास, तो इंक्रीज बाय वन फ्रैक्शन को करेंगे तो आपके पास इस तरह से कंडीशन आ जाएगी x plus one and x y plus one, ठीक है। उसी तरीके से यदि फ्रैक्शन बिकम्स, तो ये किसके इक्वल फ्रैक्शन आ जाएगी आपके पास टू बाय थ्री के, ठीक है। तो एक फ्रैक्शन आपके पास टू बाय थ्री के इक्वल आ गई। But if and if the numerator denominator of the same fraction are decrease by two, second condition में हमने क्या करना है, डिक्रीज बाय टू कर देंगे तो ये हमारे पास हो जाएगी condition x minus two and y minus two. तो अब आपके पास एक, uh, क्या बनेगी fraction one by three. Find the fraction. अब आपने ये दोनों इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो आपके पास इसका आंसर आ जाएगा। बिल्कुल सिंपल से क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप इन रिमेनिंग जितने क्वेश्चन हैं वो आप लोग खुद ट्राई करोगे, ठीक है। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट एक्सरसाइज है वो एलिमिनेशन है, वो भी सेम मेथड पिछले एक्सरसाइज से रिलेटेड ही है, ठीक है। तो वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट लेक्चर में स्टार्ट करेंगे। Thank you so much.